मत्य प्रदिश में मौन्सून का दौर चल रहा है। राजधानी भोपाल में पिछले तीन दिनों से लगतार बारिश हो रही है। इसके साथ ही अगर मालवा, अशोक नगर, भिंड, छतरपुर, दमो, दतिया, देवास, गुना, गौलियर, मंदसौर, मुरैना, नीमच, निवाडी, पन्ना, रतलाम, सागर, साजहापुर, सिवपुरी, टीकमगड और उज्जैन में अगले 24 घंटों तक मौसम विभाग तेज बारिश की चेतावनी जारी की गई है, चलिए मौसम विज्ञानिक से जानते हैं मौसम के बारे में चक्रवाती घेरे तक जा रहा था है, और इसके इंफ्लेंस में कई जगों पे मध्यम से भारी वर्षा, जब कि कुछ जगों पे आती भारी वर्षा, वहीं पे सिंग्रोंली में आते थिक भारी वर्षा पी दर्ज की गई, आगामी 24 घंटे की बात परे तो जैसे आप सेटल और ग्वालियार होते हुए मत्वदेश के उत्री हिंसे से होकर सीकर वाले उत्री राजस्थान तक बुजल रहा है, साथ में एक और टफ लाइन जो पुरू से पुरू से प्षिम की ओध फैली हुई है, पुमद्द चोप मंदल के इस्तर पर इनी लगभग लगग इनी छे प्रवावित कर रही है, और कई जगों पर जैसे आप साटलाइट वेजरी में देख सकते हैं, जो आपको यलो और रेड़ पैचेस दीख रहे हैं, कई जगों पर अच्छी बारिस, आज सुबह से या वी यह कहना चाहिए कि आज देर रात से जो पिछले कल रात से शुरू ह करेगा, कल हमने जबलपूर संभाग, भौपाल संभाग, नर्वदापूरम संभाग के कुछ हिस्ते हैं, जिसमें सिहोर, रायशे, नर्वदापूरम, नर्शिंगपूर, चिंद्वाडा, सीवनी, मनला, बालागा, डिनोरी, अनुपूर, यहां पे रेड़ दिया है, वहीं जारी रहेगा, इन सभी परिस्तियों के देखते हुए, अगर आप जो हमने प्रशनी जारी किया है, वहां पे आप देखे, तो कुछ जगहों पे जहां पे निचले पानी बनने की संभावना है, या फिर बाठ आने की संभावना है, वो भी आप